Arham Academy में आपका स्वागत है। आज बात bed entrance Exam की। मेरी कोशिश होती है कि टीचर, स्टूडेंट और एजुकेशन से रिलेटेड रिलायबल और ऑथेंटिक इन्फॉर्मेशन ही शेयर करूं। इसके लिए मैं ऑफिशियल वेबसाइट पर उपलब्ध इन्फॉर्मेशन को ही शेयर करता हूं। आज दिनांक 9 अप्रैल 21 तक लखनऊ ललित नारायण मिथिला यूनिवर्सिटी की ऑफिशियल वेबसाइट पर bed एंट्रेंस से संबंधित नोटिफिकेशन जारी नहीं किया जा सका है। इसके पीछे बहुत सारे कारण हो सकते हैं। कुछ केसेज हैं कोर्ट में, इस वजह से भी शायद नोटिफिकेशन जारी नहीं किया जा रहा है। लेकिन बहुत ज़्यादा विलंब ना हो बीएड में ADMISSION के लिए, इसलिए यूनिवर्सिटी कोशिश कर रही है कि अप्लाई किया जाए और सारी प्रक्रिया जारी रहे। बाकी जो होगा वो कोर्ट के निर्णय अनुसार होगा। तो ऑफिशियल वेबसाइट पे ऑथेंटिक सूचना नहीं होने की स्थिति में अन्य स्रोतों से जुटाई गई सूचनाओं को मैं साझा कर रहा हूं। मैं आशा करता हूं कि ये सूचनाएं बीएड करने वाले स्टूडेंट्स के लिए लाभदायक होंगी। 2021-2023 session के लिए बीएड में ADMISSION होना है, इसके लिए ऑनलाइन अप्लाई किया जाएगा। अप्लाई करने के लिए डेट 9 अप्रैल 21 से 8 मई 21 है। अप्लाई ललित नारायण मिथिला यूनिवर्सिटी के ऑफिशियल वेबसाइट पे ही किया जाएगा, bihar C E T B Ed L N M U dot in. C E T मतलब कॉमन एंट्रेंस टेस्ट जो बीएड के लिए होगा, उसके लिए अप्लाई करना है। एडमिट कार्ड जारी किया जाएगा 26 मई 2021 को और एग्ज़ाम होगा 30 मई 2021 को। रिजल्ट 11 जून 2021 को जारी किया जाएगा। बिहार के लगभग 332 कॉलेजों में 35,000 सीटों के लिए ये एग्ज़ाम हो रहा है और बिहार की जितनी यूनिवर्सिटीज़ हैं, जैसे Aryabhatta Gyan university Patna, Bhupendra Narayan Mandal university Madhepura, Bhimrao Ambedkar Bihar university Muzaffarpur, Jayaprakash university Chhapra, Kameshwar Singh Darbhanga Sanskrit university Darbhanga, Lalit Narayan Mithila university Darbhanga, Magadh university Bodh Gaya, Maulana Mazharul Haq Arabic and Persian university Patna, Munger university Munger, Nalanda open university Patna, Patna university Patna, Pataliputra university Patna, Purnia university Purnia, Tilka Manjhi Bhagalpur university Bhagalpur, Veer Kunwar Singh university Ara. इन सभी यूनिवर्सिटीज़ में और इनसे अफिलिएटेड कॉलेजेस में ADMISSION इसी माध्यम से होगा। यानी सब में ADMISSION के लिए ललित नारायण मिथिला यूनिवर्सिटी दरभंगा को ही नोडल बनाया गया है। 11 जून 2021 को रिजल्ट जारी करने के संग काउंसलिंग की प्रक्रिया शुरू होगी, जो 15 जून 21 से 26 जून 21 तक चलेगी।
दो जुलाई, दो जून 21 को कॉलेज अलॉट कर दिया जाएगा और 10 अगस्त 21 से सेशन शुरू हो जाएगा। मेरिट लिस्ट के आधार पर ADMISSION मिलेगा, काउंसलिंग होगी। मेरिट लिस्ट जो जारी होगी, जो रिजल्ट जारी होगा, वह फर्स्ट लिस्ट में अगर सीटें भर जाएंगी तो सेकंड लिस्ट जारी नहीं होगी, लेकिन फर्स्ट लिस्ट जारी होने के बाद अगर सीटें बचती हैं तो सेकंड लिस्ट, और सेकंड लिस्ट जारी करने के बाद भी ADMISSION के लिए सीटें बचती हैं तो थर्ड लिस्ट जारी होगा। उसके बाद भी अगर ADMISSION पूरा नहीं होता है तो ऑन स्पॉट ADMISSION की सुविधा मिलेगी। ऑन स्पॉट ADMISSION में स्टूडेंट को संबंधित कॉलेज में, यूनिवर्सिटी में निर्धारित डेट को जाना होगा और वहाँ पे ADMISSION लेना होगा। फ़ी की जहाँ तक बात है तो फ़ी कई स्तरों पे लिया जाएगा। पहले तो फॉर्म भरने के लिए फ़ी देना है, उसके बाद काउंसलिंग के लिए फ़ी देना है, फिर ADMISSION के लिए फ़ी देना है, फिर कोर्स फ़ी अलग से देना है। तो एप्लीकेशन अप्लाई करने के लिए जो फ़ी है वो जनरल के लिए एक हज़ार और backward class, extremely backward class, economically weaker section या फीमेल किसी भी वर्ग की महिला हो और दिव्यांग, इनके लिए सेवन हंड्रेड फिफ्टी रुपीज़ है। शेड्यूल कास्ट और शेड्यूल ट्राइब्स के लिए फाइव हंड्रेड रुपीज़ है। क्वालिफिकेशन जो है मिनिमम फिफ्टी परसेंट मार्क्स के संग ग्रेजुएट होना चाहिए। एससी और एसटी कैटेगरी के लोगों के लिए पाँच परसेंट अंकों का छूट मिला है, यानी फोर्टी फाइव परसेंट नंबर के साथ अगर शेड्यूल कास्ट और शेड्यूल ट्राइब्स के कैंडिडेट ग्रेजुएट हैं तो वो भी अप्लाई कर सकते हैं। तकनीकी स्नातक जो हैं, जैसे बीटेक या इंजीनियरिंग करने वाले, उनको 55% नंबरों के संग बीटेक किया होना चाहिए। ऑनलाइन अप्लाई करने के लिए डॉक्यूमेंट्स हाई स्कूल से लेकर ग्रेजुएशन तक, चूँकि मिनिमम क्वालिफिकेशन ग्रेजुएशन है, इसलिए हाई स्कूल, इंटरमीडिएट और ग्रेजुएशन के मार्कशीट और सर्टिफिकेट को अपलोड करना होगा। अगर कोई कैंडिडेट पीजी किया है तो उसे पीजी का भी मार्कशीट सर्टिफिकेट अपलोड करना होगा। एग्ज़ाम पैटर्न जो है ऑब्जेक्टिव एग्ज़ाम होगा, मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन आएंगे। टोटल नंबर ऑफ क्वेश्चंस होगा 120, वन नंबर फॉर ईच क्वेश्चन, यानी 120 क्वेश्चन के लिए 120 नंबरों का एग्ज़ाम देना होगा और इसी आधार पे मेरिट बनेगी। सिलेबस जनरल इंग्लिश से 15 क्वेश्चन होंगे, सामान्य हिंदी से 15 क्वेश्चन होंगे, लॉजिकल एंड एनालिटिकल रीजनिंग से 25 क्वेश्चन होंगे, teaching learning environment in school से 25 क्वेश्चन होंगे, जनरल अवेयरनेस के 40 क्वेश्चन होंगे। तो इस तरह एग्ज़ाम होगा और एग्ज़ाम के बाद रिज़ल्ट आएगा। रिज़ल्ट आने के बाद ADMISSION की प्रक्रिया शुरू होगी।
सिवान, गोपालगंज और छपरा के जो कैंडिडेट हैं, इनका ADMISSION जेपी यूनिवर्सिटी से संबंध कॉलेजेस में होगा। प्रमंडल के बीएड कॉलेजों में ADMISSION की सुविधा होगी। इसी तरह भीमराव अंबेडकर यूनिवर्सिटी मुजफ्फरपुर से संबद्ध 55 कॉलेजेस हैं, जिनमें 6200 सीटें हैं और उस प्रमंडल के विद्यार्थी चाहे तो वहाँ ADMISSION ले सकते हैं। ADMISSION लेने के लिए फॉर्म अप्लाई करते समय ही पांच कॉलेजेस का ऑप्शन देना होगा कि किस कॉलेज में वो जाना चाहते हैं और कॉलेज में जाने के पहले या फॉर्म अप्लाई करने के पहले संबंधित कॉलेजों के बारे में विस्तृत जानकारी हासिल कर लेनी चाहिए उनके ऑफिशियल वेबसाइट पे जाके, क्योंकि जब ADMISSION लेने जाएंगे तो गवर्नमेंट बीएड कॉलेज अगर मिलता है तो वहाँ चार हज़ार रुपये फ़ी लगेगा ADMISSION फ़ी, जबकि अफिलिएटेड कॉलेजेस में फ़ी ट्वेंटी फाइव थाउजेंड है। ADMISSION फ़ी के अलावा कोर्स फ़ी भी लगता है। गवर्नमेंट कॉलेजेस में ninety five thousand minimum course fee होगा, एक लाख से कुछ ज़्यादा ही आता है इसमें, जबकि अफिलिएटेड कॉलेजेस में मोर देन टू लाख, दो ढाई लाख रुपए अफिलिएटेड कॉलेज में कोर्स फ़ी लग सकता है। इसलिए पूरी जानकारी इकट्ठा करके फॉर्म अप्लाई किया जाना चाहिए। मैं आशा करता हूँ कि ये सूचना लाभप्रद होगी। बहुत बहुत धन्यवाद।